Chef Sheeru welcomes you all to the channel. आज बनाने जा रहे हैं कलाकंद, जिसको बनाने के लिए हम 400 से 500 ग्राम करीब पनीर लेंगे। हिंदुस्तान में पसंद किए जाने वाला one of the most coveted sweet dish है। इसे हाथों से मैश कर लें कुछ इस तरह से। देख सकते हैं पनीर पूरी तरह से मैश हो चुका है और इसमें हम डेयरी पाउडर डालेंगे, Dairy Whitener और Condensed Milk जो market में अवेलेबल है, बहुत सारे ब्रांड्स आते हैं, इन तीनों को मिला करके ऐड कर देना है। बहुत ज़्यादा कठिन रेसिपी नहीं है, मैं आपको बताता हूँ। एकदम बाज़ार जैसा स्वाद आया और यकीन मानिए आपको भी आएगा। धीमी आंच में एक पैन गरम करिए। अब चूँकि लॉकडाउन की वजह से elaichi powder अवेलेबल नहीं है, तो वो घर पे ही बनाते हैं। एक तवे में मीडियम लो फ्लेम पे इलायची भूनने रख देंगे और जो हमने मिक्स बनाया था उसको उस पैन में डाल के हीट करेंगे। लो फ्लेम दोनों में ही रखना है, जल्दबाजी मत करें, टेस्ट अच्छा चाहिए तो patience रखें। Dry fruits में मैंने लिया है काजू और पिस्ता, फाइनली चॉप्ड कर लिया है ताकि टेक्सचर भी दे, खूबसूरत भी लगे देखने में। sweetdish आखिरकार बन रही है। <laughs> ये उबाल इसमें हल्का हल्का आने लगा है। जब तक हम इलायची को कूट लेते हैं देसी सिलबट्टे में। ये देखिए किस तरह से, अगर elaichi powder नहीं अवेलेबल है तो जुगाड़ बैठा देता है इंडियन कोई भी हो, <laughs> चाहे आप चाहे हम। ये देखिए पानी इसका ख़त्म होने लग गया है, इसको हमें चलाते रहना है। ये पक कब गया है ये पता कैसे चलेगा, जब ये बर्तन छोड़ने लगेगा। ये देखिए आप देख सकते हैं video में जैसा दिख रहा है। फिर हम एक ट्रे लेंगे, उसमें घी डालेंगे ताकि ये चिपके नहीं, और घी को हाथ से पूरे ट्रे में फैला लेना है ताकि जो बर्फ़ी आप रखोगे इसके ऊपर वो चिपकनी नहीं चाहिए। ये देखिए पानी और ज़्यादा निकल चुका है, चलाते रहना है वरना नीचे लग जाएगा। बेहतरीन तरीके से इसको चलाना है। अब ये पक चुका है, इवनली डिस्ट्रीब्यूट करिए ताकि बाद में कटिंग में आसानी हो, और इसको एक घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पे छोड़ दीजिए। जो आप रखेंगे तो इसमें स्प्रिंकल कर दीजिए elaichi powder, dry fruits. बेहतरीन दिख रहा है और यकीन मानिए जो आप बाज़ार में खाते हैं कलाकंद, उससे भी बेहतर टेस्ट घर बैठे आया था। इसी तरह बनाइए, horizontally and vertically with my favourite chef's knife. इस तरह से कट किया इसको, बर्फ़ी के टुकड़ों का आकार दिया स्क्वायर।
बहुत खुशबू आ रही है अच्छी। अब video में आपको तो ऑफ कोर्स लाजमी नहीं आएगी, बट घर पे बनाइए इसे, गारंटी मैं देता हूँ बेहतरीन बनेगा। ये देखिए, है ना एकदम बाज़ार जैसा texture, shape, size, dimension and of course taste आपको तब पता चलेगा जब आप इसे बनाएंगे। आपको अच्छा लगा तो आप इसे, अच्छा लगे तो क्या करें, सिर्फ खुद तक रखें? नहीं, ऑल ओवर इंडिया कहीं भी शेयर करिए। In fact all over world share कर सकते हैं। अब तो हमें आ, दुनिया के कई हिस्सों से यूट्यूब में कमेंट आ रहे हैं, अच्छे कमेंट आ रहे हैं, लोग ट्राई कर रहे हैं डिशेस। आप भी करिए और पसंद आए तो ज़रूर इसको शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आप नए हैं। रिकैप एक देखते हैं। मिक्स बनाना है, elaichi powder बनाना है, ट्रे में बेहतरीन सजाना है, रूम टेम्परेचर में कूल डाउन करके कट कर देना है। सिंपली रेडी हो गया आपका कलाकंद। कई लोगों की फेवरेट डिश होती है, चाहे वो बच्चे हों या बड़े, किसी भी एज सेक्शन को पसंद आने वाली लाजवाब क्विजीन्स में से एक है, जिसे इंडियन मिल्क केक भी कहा जाता है। पसंद आई हो रेसिपी तो चैनल सब्सक्राइब करें नए हैं, और अगर ऑलरेडी सब्सक्राइब्ड हैं तो इसे ट्राई करें, video ही मत देखते रहें और शेयर करें अपने ख़ास दोस्तों के साथ। धन्यवाद। इसी के साथ विदा लेता हूँ आपसे, फिर मिलेंगे जल्दी।